कपिल शर्मा की छोटे परदे पर धमाकेदार वापसीते लेकिन पहले जगड़ों, बाद में गिर्ती टी आरपी और सेहत और शूटिंग के चलते छोटे परदे से दूर हो गए कपिल शर्मा की वापसीते हो गई है चैनल ने इस बात पर मुहर लगा दी है समाचार एजेंसी आई एन इस ने चैनल के एक जी क्यूटे वाइस प्रेजिडेंट और बिजनेस हेट दानिश खान के हवाले से बताया है कि कपिल की वापसी जल्द होने जा रही है लेकिन अभी तक उनके शो के किसी तरह के बदलाव या शो की डेट को लेकर कोई खुलासा नहीं किया गया है दानिश खान ने कहा है कि कपिल टीवी पर बहुत जल्द ही वापस आने वाले हैं उनका चैनल कपिल से लगातार जुडा हुआ है और उनकी आने वाली फिल्म फिरंगी का एक प्रमोशनल शो भी किया जा रहा है भरोसा है कि उनकी फिल्म अच्छी चलेगी और उसके बाद वो शो में वापस आ जाएंगे हाल के दिनों में कपिल ने बार बार इस बात को कहा है कि वो बहुत दिनों तक टीवी से दूरी बना कर नहीं रख पाएंगे कपिल ने ये भी कहा था कि सुनील ग्रोवर के साथ हुए उनके जगडे का उन्हें बेहत अफसोस है लेकिन पूरी उमीद है कि वो और सुनील जल्द ही एक अच्छा शो फ्लान करेंगे करीब दो महीने पहले ये कहते हुए कपिल शर्मा का हिट शो बंद कर दिया गया था कि शो को सीजनल ब्रेक दिया गया है और अगले साल शो शुरू होगा बता दे कि शो के बंद होने से पहले कपिल लगातार विवादों में रहे आने साथी कलाकारों के साथ जगड़े की वज़े से सुनील ग्रोवर, अली असगर और कुछ समय के लिए चंदन प्रभाकर्शो छोड़ कर चले गए थे कपिल डिप्रेशन में आकर शराब पीने लगे थे उनकी सेहत अकसर खराब होने लगी और इस कारण बड़े-बड़े सितारे बिना शूट किये ही सेट से लोट गए